बड़ास आजका अपना टपिक है नवश व प्लाय और यह जो है अपने पार्ट वन वीडियो की ही उसी वीडियो का एक कंट्युईइचन है क्योंकि जो सौफ्ट प्लेट का नर्फ सप्ला है यार यह बहुत हमना क्उंपलेक्स है क्योंकि इसके अंदर आपना स्मेटिक नर् system दोनों के concept यूज होते हैं इसलिए अगर आपने मेरी Autonomic Nervous System की वीडियो नहीं देखी न तो यार वो भी आप पहले देख लो link माई बटन में दे दूँगा क्या होता है जब आपने basic concept clear होते है कि पहरा sympathetic nervous system क्या है sympathetic nervous system क्या है कहां से आती है तो अपने को क्या सारी चीज़ें और अच्छे से समझ में आती हैं तो अगर आपने मेरी वो वीडियो पहले ही देख रगी है तो अपन इस वीडियो को शुरू करते हैं और अगर नहीं भी देखी तो यार मैं का फिर से तुम्हें एक बार हलका सा शौट में रिकैब कर देता हूँ फिर से अपन रिवाइस कर लेते हैं तुम यहाँ पर देखो तो एच्छली में होता क्या है जो अपना नर्वर सिस्टम जो है उसको अपन दो पार्ट में डिवाइड करते हैं एक सेंट्रल नर्वर सिस्टम दूसरा पैरिफेरल नर्वर सिस्टम अब यह जो सेंट्रल नर्वर सिस्टम जो है इसको भी अपन दो पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं एक अपना ब्रे फाइवर क्या करते हैं वो अपने टीशू से ब्रेन तक अपना सैंसेशन ले जाते हैं डज पेन प्रेशर और वहीं फिर अपना आता है मोटार नर्व तो यह मोटार नर्व जो है वो अपना ब्रेन से टीशू तक सिगनल लाते हैं वो अपने होते हैं मोटार नर्व अब यहा अपना होता है autonomic nervous system अब यह तो somatic nervous system जो है वो अपना मेलनी होता है voluntary और अपनी body में voluntary क्या होती है अपनी body में voluntary होती है सारी muscles तो जितने भी अपने plexus देखते ना brickel plexus lumbar plexus sacral plexus यह सारी के सारे plexus की जो रहती है वह अपनी nerve रहती है somatic nerve क्याकिए वह अपने muscle को सप्लाई करती है brain से muscle को सप्लाई करती है तो वह अपनी होती है Somatic nerves और फिर अपना आता है autonomic nervous system वह mainly人 बहुत उर्ट्वाय करती है जो शापने organs रहती है वह अपने involuntary है इसलिए अपन से करवाते हैं autonomic nervous system से अब जैसे कि autonomic nervous system में दो तरीके की nerve आती है एक पैरा sympathetic nerve दूसरा sympathetic nerve अब क्या होता है अब क्या है voluntary तो अपने control में है अपने उसका एक एक नफ से करवा सकते हैं अपनी मसल का contraction भी और उसका rest भी लेकिन क्या होता है जो autonomic nervous system जो है जो अपने voluntary control में नहीं है तो उसके लिए अपनको सिक्रेशन करवाने के लिए दूसरी nerve देने पड़ती है अगर मैं आपको heart का example लूँ तो अपनको heart rate बढ़ाने के लिए अपन यूज करते है sympathetic nerve sympathetic nerve अपना क्या करती है heart के level पर अपना contraction करवाती है अपना heart rate बढ़ा देती है वही पैरा sympathetic nerve करती है अपना heart rate कम कर देती है ऐसा क्यों होता है अपने आप दो दो nerve क्यों दे रहें बढ़ाने के लिए अलग और घटाने के लिए अलग क्योंकि यह involuntary है अपने यह दोनों control में नहीं होते अगर यह involuntary है इसलिए अपने इसको बढ़ाने के लिए और घटाने के लिए दोनों अलग अलग देते हैं लेकिन यार जो autonomic nervous system का जो है यह सब में अलग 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 वेरी करता है हाट में मैंने बताया तो sympathetic बढ़वाएगा parasympathetic कम करेगा लेकिन यहां अगर अगर अपन soft palate में देखे न तो soft palate में अपने present रहते हैं mucos gland तो यहां पर mucos gland का secretion करवाने का काम अपना करेगी parasympathetic nerve इसलिए अपन यहां पर parasympathetic nerve को बोलते हैं secreto motor nerve secretion करवा रही है और motor इसलिए क्योंकि वो brain से अपने mucos gland तक जा रही है इसलिए तुम क्या बलकुल term को समझो रट्टो मत की secretive motor तुम को समझो secretive motor क्या होता है और secretive motor मैंने तुम्हें basic बताया कि यह एक तरीकी की parasympathetic ना हुए ठीक है यह अपन ने एक बार शॉट में पूरा बेसिक्स देख लिया तो आपको क्या सारा वा सारा अम नफस अपला और अच्छे समझ में आएगा अब अपनने क्या देखा था ठीक है सिर्फ एक मसल अगर अपन छोड़ दें जो कि अपनी होती है टेंजर विलाई पैलेटीनी मसल यह वाली मसल सप्लाई अपनी होती है मेंडिबुल और नफसे बाकि सारी के सारी मसल जो हैं अपने soft पैलेट में वो सप्लाई होती है pharyngeal plexus से तो अपन ने सबसे पहल है जो अपन टेस्ट का तो सेंसेशन करते हैं एक तो अपने टंग में प्रेजेंट रहते हैं टेस्ट बट टंग के अलावा जो अपना soft पैलेट है ना soft पैलेट में भी अपने प्रेजेंट रहते हैं टेस्ट बट तो यह भी अपना करवाएगा टेस्ट सेंसेशन तो सारा क सारा तेस्ट सेंसेशन है अपना ओरल केवेटी से वह अपना होता है गेस्ट्रेटरी नर्फ से ठीक है तो अब अपन क्या इस गेस्ट्रेटरी नर्फ के अगर मैं आपको पातवे बताऊ न इसका पूरा रस्ता त्यारे बड़ा ही कॉंप्लेक्स होता है इसको तुम्हें गा बिल्कुल ध्यान से तुम सुनना तो तुम्हें सारी चीज़े याद हो जाएंगी अल्टीमेटली क्या होता है अपन जैसे कि अपना तो टेस्ट सेंसेशन है सॉफ्ट पैलेट से हैं मालो अपन ने भैदरन खा लिया भी छोले कुल्च है अप छोले कुल्च का अपन को आगा है टेस्सेंसेशन वो सारा का सारा टेस्सेंसेशन अपना चला जाएगा लैसर पैलेट टाइन नव में तो यारे नाम भी बड़े इजी-जी है आपको जल्दी आद हो जाएंगे जैसे कि soft pellet है soft pellet से यहाँ पर related है lesser pelletine nerve pellet और pelletine तो तुम्हें क्या अगर तुम चीजें relate करके पढ़ोंगे तो जल्दी याद होंगी तो अपनते भई अपना taste sensation सबसे पहले आता है lesser pelletine nerve में then lesser pelletine से वो चले जाएगा interior pelletine nerve में फिर interior pelletine से वो चला जाएगा अपना terigo pelletine ganglion में लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता हूँ यहाँ जो terigo pelletine ganglion है न वहाँ पर synapse नहीं बनाता है यहाँ पर कोई relay नहीं होता उसका अगर जिन लोगों को भी ganglion का मतलब नहीं पता तो यार उनको मैं यही बोलूँगा कि आप मेरी autonomic nervous system के वीडियो देख लेना क्योंकि यह basic concept है मैंने बहुत डिटेल में आप बताया था तो अचली में जो ganglion रहती है न तुम यह समझ लो ganglion में अपना एक nerve दूसरे nerve के साथ synapse बनाती है गैंगलियोन वो place है mainly ganglion जो है उन्हें में अपने प्रेजेंट रहते है nerve की cell body जो अपना nerve होता है न उसमें रहती है अपने cell body और exon तो इस ganglion में अपना प्रेजेंट रहते है mainly nerve की cell bodies तो अपना एक ganglion होता है terigopeletan ganglion तो क्या होता है यहाँ पर terigopeletan ganglion से यह जो अपने gastratory nerve का pathway है वो सिर्फ cross करता है यहाँ पर कोई भी plexus नहीं बनाएगा वो तो यह याद कर ले न मैंने यह लिखा भी है नोरिले फिर यहाँ पर terigopeletan ganglion से होते हुए अपना आ जाएगा वो greater petrosal nerve में then greater petrosal nerve के बाद यहाँ पर एक ganglion present रहती है वो है geniculate ganglion तो यहाँ पर जो geniculate ganglion है यहाँ पर अपना होगा synapsis straight in nerve का जो path पर है वो कुल मुला के इसने सारी nerves को cross करके वो अपने आ जाती है geniculate ganglion में then यहाँ geniculate ganglion से एक nerve निकलती है जो की रहती है nervous intermedius और यह nervous intermediate ultimately अपने चली जाती है brain stem में और brain stem में एक nucleus present है उसे अपन बोलते है nucleus of tractus solitarius जब अपन neuronality में पढ़ेंगे ना तब मैं आपको इसके बारे में और detail में बताऊँगा लेकिन अब याप अच्छे से याद कर लेना कि जो अपना brain stem होता है उसमें एक nucleus present है उसका नाम है nucleus of tractus solitarius तो अगर आप यहाँ पर देखो तो मैं आपको उसका याद करने का तरीका बताऊँ ना तो आप पूरा पाधवे याद मत कर रहो तो उसको ट्रिक से याद करो कि जो गैस्ट्रेटरी नाव है ना उसका अगर तुम देखो इसमें दो तरीकी की नाव हैं एक नाव है जो कि genuclide ganglion के पहले present है उसे अपन बोलेंगे pre ganglionic fiber और एक नाव है जो कि genuclide ganglion के बाद है वो होती है post ganglionic fiber post का मतलब होता है अपने ganglion के बाद post ganglionic fiber तो आप यह याद करो पहले तुम के अगरो जी से जी मिला दो कि जो गैस्ट्रेटरी नाव है उसके लिए अपनी present है genuclide ganglion तो अपने जी से जी मिला दिया गैस्ट्रेटरी नाव के लिए एक अपनी है genuclide ganglion फिर genuclide ganglion की pre ganglionic fiber नीचे वाली इसके पहले कौन कौन जी नाव है इस ganglion के पहले अपनी सिर्फ एक नाव है वो की है nervous intermediate यह आप याद कर ले ना उसके लावा nervous intermediate तो आपन को पता ही है वो चली गए brain stem में तो आपन न इसका pre ganglionic fiber तो ऐसे याद कर लिया एक नाव वो nervous intermediate बाकी उसकी यह वाली fiber है ganglion के बाद में post ganglionic fiber उसकी याद करने की trick क्या है तुम इसके आगे के एक एक वर्ड ले लो जैसे की L का जैसे कि तुम lesser का ले लो L ठीक है petrosal का P greater का ले लो तुम G तो यहाँ पर तुम यह LPG गैसे लेंडर होते हैं ना तो LPG तो इसमें क्या होगा अब आप बोलना जो LPG का जो L है वो अपना lesser palatine palatine तो उनको यादी रहेगा soft palatine तो यादी रहेगा आप बोलना L से है lesser palatine lesser palatine तो फिर तुम इंटेरियर palatine में लिख लेना देन P से अपना होगा टेरिगो palatine ganglion और G से है अपना greater petrosal nerve तो यह तीनों की तीनों अपनी हो गई इसकी post ganglionic fiber तो यार कपिया अगर यूनिवर्सिटी एक्जाम में आ गया ना तो तुम बड़े ही आराम से पूरा का पूरा flow chart बना दूँगे क्या चीजें अपन समझ के पढ़ रहा है मैंने आपको एक एक चीज़ डीटेल में बताई असा नहीं कि सिर्फ ganglion मैंने ganglion सब एक इचीज़ डीटेल में बताई फिर मैंने आपको यह भी बताया ऐसे किस तरीके से यूनिवर्सिटी में आव याद करो त्यार अगर अगर Neuroology बस आप मेरी लिए क्या कर सकते हो, आप मेरी शेर करो वीडियो आपको support करना थे जाद-ब स्टेट हट डिलओ इंस्टा बोलो फटाओ ok लोगों को about कि सरकी वीडियो है और एक वीडिवयो नहीं सारे वीडियो के शेर करा करो तकि ज्याद-थे लोगों की चेर कारते रहा हूं तो मैंने को ट्रिक क्या पता है को याद करने कि आप जी से जी मिला दो जनी क्यलेड गैंगलि 운an कर दो आप और जनी खिलें गैंग्लियौन के पहले एक नव है और बाद में आ जाएंगी तीन नव तो इस तरीके सा आप जो है गेस्ट्रेट्री नाफ का फूरा पाथवे युनिवासिटी एक्जाम में यार बना के आ जाओंगे अब अपना क्या बच गया सॉफ्ट पैलेट का म्यूकस ग्लैंड तो यार मैं बता हूँ जैसा यह है ना सेंटा यह वाला प्थ हूए तो म्यूकस ग्लैंड के ना बस थोड़ा सा माइनरचेंजिस रहे वह मैं आपको बता दूंगा तो यार अब अपन को क्या करवाना है जो आपने अपने हाई के प्रेसे पैलेट के नीचे से देखते हुए चलते हैं तो यहाँ पे भी same to same same funda है यहाँ पे भी एक अपनी ganglion present रहती है वो है terygopeletine ganglion यहाँ थे terygopeletine ganglion अपनी यहाँ पे भी आ रही थी लेकिन यहाँ पे मैंने क्या लिखा था no relay कोई भी इसके अंदर synapse नहीं बनेगा लेकिन यहाँ पे जो अपना mucus gland में क्या होता है यहाँ पे synapses बनता है तो यहाँ पे अपना होता है relay तो यहाँ पे जो terygopeletine ganglion है उसके पहले कुछ नव होंगी वो है pre ganglionic fiber और उसके बाद कुछ नव होंगी वो है post ganglionic fiber तो यार उसके जो post ganglionic fiber है वो बिल्कुल सेम है अगर तुम्हें sensory nerve याद है ना अपनी LPG tricks है तो बिल्कुल सेम की सेम है बस फर्क है यहाँ पे no relay है तो यहाँ पे relay रहा बस एक ही फर्क है बाकि पूरी सेम है तुम देख भी सकते हो टेरिगो पलेटेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें सेम ही होते हैं बस फर्क क्या है यहाँ पर जैनिक्लेट गैंगलियों रिले नहीं बनाएगा यहाँ पर वो रिले बना रहा था और अपना एक फर्क यह है कि यहाँ पर ब्रेन स्टैम में जो अपन सिगनल दे रहते हैं नूकलियस ट्रैक्टर सॉलिटरियस से यहाँ पर अपन हेत्रीनुकलियस है न वह और न अपना इंपस देगा नर्वस्ट इंटरमीडियस नार्वस्ट questa चाहएगा जैएगा जन्यूकलीड गैंग्लियोन में अपना जाएगा PayPal ट्रोजल w में और निफ पलीर बनाएगी आपने देश की यह इसके आपने हो गई प्री गेंगलियोनिक फाइबर दैन इस टेरीगो पेलेट एंड गेंगलियोन से अब आपन को जाना है शॉफ्ट पेलेट तक तो यह उसकी हो गई पोस्ट गेंगलियोनिक फाइबर तो बिल्कुल सिमिलर है यार अगर आपको यह याद है सेंसरी सप्लाय तो आप इसका वो भी सप्लाय याद कर लोंगे और इसको रटे तो सकते हैं नहीं हो इसकी होती है मेली ट्रिक्स और मैंने आपको इसके ट्रिक्स पहले ही बता दी थी तो यार मैं अब आपको मेरे इन नोट्स का स्क्रीन शॉट प्रोवाइड करता हूँ उसक short note में आएगा तो आप short note में क्या करना आप फेले heading डालना soft pellet then heading डालने के बाद जित्ते भी इसके introduction के point है न वो लिख दो कि दो surface, दो borders उसके बाद आप इसके सारे structure बता देना क्या-क्या present है pellet and aponeurosis, mucous gland, फिर muscle, फिर इसका blood supply लिख देना आप ठीके then ultimately फिर आपको इसका लिखना पड़ेगा nerve supply और यार nerve supply अगर वो बोलेगा soft pellet का nerve supply आपको detail में लिखना है तो आपको क्या बिल्कुल इसी तरीकी से flow chart के form में detail में लिखना पड़ेगा और मेली soft pellet में ज्यादा important इसका nerve supply है क्योंकि बहुत complex है तुम ने भी देखा लेकिन अपने बड़े easily तौर पे करा तो मेरी वीडियो से अगर तुम्हारी help होई हो तो वीडियो को तुम्हें करना है like मेरे channel पे तुम बने रहो अपन करने वाले है नियूरो अनार्ट में बहुत जल्दी में नियूरो अनार्ट में स्टार्ट करूंगा इसमें मेरे channel के तुम subscribe कर लो तो thanks for watching and keep learning